Bhopal में टीचर्स डे पर शिक्षकों ने प्रदर्शन किया। नीलम पार्क में प्रदर्शन कर रहे हैं वेटिंग टीचर। शिक्षक भर्ती 2023 में पद वृद्धि की मांग को लेकर धरना प्रदर्शन किया जा रहा है। अपनी मांगों को लेकर वेटिंग शिक्षक बेरोजगार शिक्षक दिवस मना रहे हैं। जी हाँ, टीचर्स डे है आज, शिक्षकों का जगह जगह सम्मान हो रहा है, लेकिन राजधानी भोपाल के नीलम पार्क में वेटिंग टीचर प्रदर्शन कर रहे हैं। शिक्षक भर्ती 2023 में पद वृद्धि की मांग को लेकर धरना प्रदर्शन उनका है। अपनी मांगों को लेकर वेटिंग टीचर बेरोजगार शिक्षक दिवस मना रहे हैं। तो राजधानी भोपाल में टीचर्स डे के मौके पर शिक्षकों का प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। नीलम पार्क में प्रदर्शन कर रहे हैं वेटिंग टीचर। शिक्षक भर्ती 2023 में पद वृद्धि की मांग है उनकी। सीधे आपको मौके पर लिए चलते हैं, हमारे सहयोगी सूरज तिवारी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सूरज, बताइए जरा क्या कुछ मांगे हैं टीचर्स की, क्या तस्वीरें आप देख रहे हैं वहां पर?
देखिए सुमित, राजधानी भोपाल के नीलम पार्क में मैं मौजूद हूं और यहां पर जो वेटिंग शिक्षक हैं वो लगातार धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और आज शिक्षक दिवस भी है, इसलिए ये जो शिक्षक हैं बेरोजगार शिक्षक दिवस मना रहे हैं। आपको तस्वीरें दिखाऊंगा, यहाँ पर जो पोस्टर बैनर लेकर जो ये शिक्षक हैं, वेटिंग शिक्षक जो हैं, ये खड़े हुए हैं और सैकड़ों की तादाद में पूरा जो ये यहाँ का ग्राउंड है, यहाँ का देखिए तस्वीरें देखिए, सैकड़ों की तादाद में जो वेटिंग शिक्षक हैं यहाँ पर खड़े हुए हैं। इनकी मांग ये है कि दो हज़ार तेईस में जो शिक्षक भर्ती आई थी, ये शिक्षकों को, ये जो शिक्षक है इनको वेटिंग में डाल दिया गया था, तो उस वेटिंग शिक्षक में पदवृद्धि की जाए, जो पद कम थे उसे बढ़ाया जाए ताकि इनको भी कहीं ना कहीं शिक्षा, ये भी शिक्षक बन पाए। आप तस्वीरें देखिए किस तरह से बड़े बड़े बैनर पोस्टर लेकर तमाम जो ये वेटिंग शिक्षक यहाँ पर बैठे हुए हैं। बेरोजगारी के खिलाफ महा आंदोलन, आज बेरोजगार शिक्षक दिवस मना रहे हैं, अति शिक्षकों को नियमित करो, अलग अलग मांगे हैं इनकी, कई अलग अलग मांगे हैं, अलग अलग मांगों को लेकर ये प्रदर्शन कर रहे हैं और एक बड़ा प्रदर्शन, एक बड़ा धरना प्रदर्शन यहाँ पर चल रहा है। कहीं ना कहीं आज शिक्षक दिवस है, शिक्षक दिवस को बेरोजगार शिक्षक दिवस के रूप में आप लोग मना रहे हैं, एक बड़ा धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, क्या कहेंगे?
मेरा नाम मनोज डंडोतिया है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि आज शिक्षक दिवस है, लेकिन आप ये ना मध्य प्रदेश के शिक्षकों को दुर्भाग्य देखिए जिन्होंने दो दो परीक्षा पास करी हैं, अच्छे नंबर लेके आने के बावजूद वो आज उनको वेटिंग में रखा है। तो उन समस्त जो वेटिंग शिक्षक हैं उन्होंने आज शिक्षक दिवस को बेरोजगार शिक्षक दिवस मनाने की जो यहाँ पर धरना प्रदर्शन किया है और तिरंगा यात्रा के माध्यम से बताने का, सरकार के बताने का काम किया है कि आप हमें वेटिंग में रखकर मध्य प्रदेश के शिक्षा व्यवस्था को नीचे ले जा रहे हैं। आप देखेंगे अभी शिक्षा व्यवस्था बीसवें स्थान पर पहुँच चुकी है। अब कहीं ना कहीं शिक्षा व्यवस्था में सुधार करना है तो उसमें बेटी शिक्षक जिन्होंने अच्छी परीक्षा पास करी, दो दो परीक्षा पास करी है, उनको आप वेटिंग में ले सकते हैं।
क्या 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 मांगे हैं?
हमारी मांग एक मुख्य मांग है शिक्षक भर्ती दो हज़ार तेईस की पदवृद्धि की मुख्य मांग है हमारी। इसमें कम से कम बीस हज़ार पदों की हमारी मांग है कि सरकार जल्द से जल्द इसमें बीस हज़ार पदों में वृद्धि करे, जिससे कि वेटिंग में शिक्षक हैं वो कहीं ना कहीं विद्यालय में जाएं, जिससे शिक्षा व्यवस्था मध्य प्रदेश की उच्चतम स्तर पर पहुँचे।
आप लोग परीक्षा भी दिए थे और पास भी किए थे, उसके बाद आप लोगों को वेटिंग में डाल दिया गया। क्या पहले ऐसा था कि वेटिंग में डाला जाएगा?
नहीं, इस पर पहला ऐसा है कि 25 परसेंट वेटिंग भी उनका रहता है, ऐसा है कि हम पद कभी बढ़ा सकते हैं और सरकार ने क्या है उसमें जो नोटिफिकेशन आता है उसमें है कि पद बढ़ा सकते हैं, लेकिन फिर भी उन्होंने अभी तक पद नहीं बढ़ाए हैं, जब तक कि मध्य प्रदेश में लाखों पद खाली पड़े हुए हैं शिक्षक व्यवस्था।
प्रदेश में पद खाली पड़े हुए हैं, इनकी मांग है कि जो वेटिंग लिस्ट है उसे कहीं ना कहीं क्लियर किया जाए और इनको इनको नियमित किया जाए, क्योंकि इन्हें वेटिंग में डाला गया, ये सब परीक्षाएं पास कर चुके हैं। क्या कहेंगे आप लोग, कब से इंतजार कर रहे हैं, कब से इस लिस्ट के इंतजार कर रहे हैं कि वेटिंग से आप लोगों को हटाया जाए?
जी, हम लोगों को जो है, हम लोगों का एग्ज़ाम दिए हुए तकरीबन एक से डेढ़ साल हो गया और एक से डेढ़ साल से हम सरकार से गुहार लगा रहे हैं, जगह जगहों पर धरना दे रहे हैं और सरकार से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि हमारी वेटिंग क्लियर किया जाए, लेकिन सरकार की तरफ से अभी भी कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आया है कि वो इस कदम, इस राह में कोई कदम उठा भी रही है।
फिर अगला कदम क्या होगा? आप लोग कई बार कई बार धरना प्रदर्शन दिए भोपाल में, हर बार आते हैं और वापस लौट जाते हैं, सरकार आप लोगों की मांग नहीं सुन रही है।
जी, हम लोगों का ये धरना प्रदर्शन या सरकार को अपनी मांग, हम जब तक सरकार हमारी मांगे मान नहीं लेती हम तब तक ये प्रदर्शन करते रहेंगे और आखिरी सांस तक हम ये।
जी बिल्कुल, जब तक मांगे नहीं मानी जाती तब तक प्रदर्शन करने की बात यहां पर कही जा रही है। उम्मीद हम यही करते हैं कि इनकी मांगों को सरकार सुने।